हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे channel Kazma cook with Josh को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आज हम बनाते हैं चिकन कस्सा, जो कि बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, तो एक बार ट्राई करना बनता है। तो इसके लिए हमने एक के जी चिकन लिए हैं और उसको अच्छे से धोकर हमने इसका सारा पानी निकाल लिया है। अब हम 200 ग्राम उसमें दही ऐड करते हैं और वन टेबल स्पून इसमें हम नमक डालते हैं। देखें, और इसे अच्छे से हम मिला लेते हैं। चिकन में जब दही मिलता है तो चिकन थोड़ा खास्ता हो जाता है। अब देखिए मिक्स हो चुका है। अब इसे हम ढककर लिड लगाकर दो घंटा इसे छोड़ देते हैं। आप चाहें तो फ्रीज़ में भी रख सकते हैं अगर ज़्यादा गर्मी है तो। अब देखें देखें दो घंटा हमारा हो चुका है। अब हम एक कढ़ाई में तेल लेते हैं 200 ग्राम और उसे गर्म कर लेते हैं। ये मस्टर्ड ऑयल है और गर्म करके थोड़ा ठंडा करके हम इसमें प्याज डालते हैं चॉप्ड किया हुआ 500 ग्राम। एक केजी में 500 ग्राम प्याज जाएगा और उसे अच्छे से हम फ्राई कर लेते हैं। देखिए गोल्डन फ्राई कर लिया है, ज़्यादा हमें डीप फ्राई नहीं करना है और इस तरीके से हमें निकाल लेना है इसका तेल हटाते हुए। देखें कितना बढ़िया सा हमारा गोल्डन फ्राई प्याज हो चुका है। अब चलें इसमें गरम मसाला ऐड करते हैं। तो चार लौंग हमने लिया है, चार छोटी इलायची यानी हरी इलायची, थोड़ा सा जायफल लिया है हमने, चार इंच हमने दालचीनी लिया है देखें, और एक हमने फूल चक्री लिया है और दो बड़ी इलायची लिए हैं और थोड़ा सा Javitri लिया है। देखें बस हमने अब इसे डाल देना है गरम तेल में और इसे थोड़ा सा चटकने देना है देखें, ताकि इसका फ्लेवर थोड़ा बढ़िया आए। अब इसमें हम फोर टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट डालते हैं और टू टेबलस्पून इसमें हमने अदरक का पेस्ट डाला है। वन टेबलस्पून इसमें हमने रेड चिली पाउडर डाला है और वन टेबलस्पून इसमें हमने काश्मीरी रेड चिली पाउडर डाला है और हाफ टेबलस्पून इसमें हमने हल्दी पाउडर डाला है और टू टेबलस्पून इसमें हमने ज़ीरा पाउडर डाला है। देखें ये घर का अगर ज़ीरा पिसा हुआ तो ज़्यादा अच्छा रहता है। और हाफ टेबल स्पून इसमें हमने नमक ऐड करके इसको चला लिया है। देखें अब इसमें हमने जो फ्राई किए थे प्याज उसे भी ऐड कर देते हैं। दो मिनट तक मसाले को हम अच्छे से भून लेते हैं। देखें इस तरीके से। अब इसमें हमने जो मैरिनेट करके चिकन रखे थे दही के साथ उसे भी ऐड कर लेते हैं।
अब देखिए इसे अच्छे से मिला लेते हैं ताकि ग्रेवी अच्छे से चारों तरफ मिल जाए। देखें इस तरीके से। अब इसमें हम थोड़ा पानी ऐड करेंगे। हमने इसमें एक कप पानी ऐड करना है, क्योंकि जो चिकन है हमारा ख़ुद ही पानी इसमें छोड़ देगा। तो देखें एक कप पानी हमने ऐड कर दिया है और उसे अच्छे से हम चलाते हैं और उसे देखें इस तरीके से पूरा हमारा ग्रेवी मिल चुका है। अब इसमें लिड लगाकर हम इसे 10 मिनट तक पकाते हैं। देखें 10 मिनट हो चुका है। गैस का फ्लेम हमें लो करके पकाना है, इसे हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है। देखें 10 मिनट हो चुका है। देखें हमारा चिकन जो है वो 90% पक चुका है। अब इसका जो ग्रेवी है उसका सारा पानी सुखा लेना है। देखें हमारा चिकन पूरा अच्छे से पक चुका है, एकदम सॉफ्ट होके। मसालों को थोड़ा भून लेते हैं। गैस का फ्लेम अभी हमने हाई रखना है। देखें चिकन जो है वो अच्छी तरीके से भुना चुका है। अब इसमें हम कस्तूरी मेथी डालते हैं, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और कुछ फ्रेश धनिया की पत्ती भी इसमें हम ऐड करते हैं ताकि इसकी फ्रेशनेस बनी रहे और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखें कितना बढ़िया दिख रहा है हमारा चिकन कस्सा। तो Bihari Style में एक बार ज़रूर बनाएं, आपको बहुत पसंद आएगा। हम बिहारियों को तो भाई बिना चिकन कस्सा के रहा ही नहीं जाता है। देखें कितना बढ़िया हमारा चिकन कस्सा बनकर तैयार हुआ है। मटन कस्सा की रेसिपी हम आपको पहले ही दे चुके हैं, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें Bihari Style में, बिहारियों के तरीके से। हम बिहारियों को तो भाई बिना चिकन कस्सा मटन कस्सा के कुछ अच्छा लगता ही नहीं है। तो ज़रूर ट्राई करें अपने घरों में, इंशाअल्लाह आपको रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। मेरे तरीके से, मेरे स्टाइल से एक बार तो ट्राई करना बनता है। तो कमेंट में ज़रूर बताएं कि आज की रेसिपी कैसी बनी है। और हाँ, कमेंट में ये भी ज़रूर बताएं कि आप कहाँ से कमेंट कर रहे हैं, आप कहाँ से हमारी वीडियो देख रहे हैं। तो अपने शहर का नाम ज़रूर बताएं। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो शेयर करें और थम्स अप दें। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ये बिल्कुल फ्री है। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए Jai Jawan Jai Kisan, अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.